गौरैया, जैसा कि आप सब जानते हैं, मनुष्य के आसपास मंडराने वाली एक प्यारी सी चिड़िया। ये मात्र एक डिब्बा नहीं है, ये है पूरा संसार, ये एक घर है, एक आशियाना है, पूरा संसार बसता है इसमें हमारी गौरैया का, और जिसे हमारे गढ़वाली में हम घिंडुड़ी के नाम से भी जानते हैं। नमस्कार दोस्तों, मैं माधुरी डबराल और आज मैं पहुंची हूँ kotdwara के एक छोटे से गांव नंदपुर में, जो नंदपुर kotdwara से मात्र सात किलोमीटर की दूरी पर बसता है। हैं तो वो पेशे से एक शिक्षक हैं। पर्यावरण संरक्षण के क्षेत्र में उन्नीस सौ सत्तानवे से लेकर और आज दिन तक लगातार गौरैया के लिए घर बनाते जा रहे हैं। पाँच जून पर्यावरण दिवस होता है और उस दिन वो अपने एफर्ट से कहीं ना कहीं एक गोष्ठी कर रहे होते हैं, कहीं ना कहीं वो गौरैया पर बोलते हुए नजर आते हैं। अपने हाथों से लगभग लगभग बीस से बाईस हजार जो उन्होंने ये जो डिब्बा नुमा जो घोंसला बनाया है गौरैया का, वो खुद से ही वितरित करते हैं। Shri Dinesh Kukreti, आज मैं उन्हीं शख्सियत से आपको मिलवाने जा रही हूँ।
मेरा नाम दिनेश चंद कुकरेती है, मैं एक शिक्षक हूँ। मेरा गांव नंदपुर kotdwara पौड़ी गांव उत्तराखंड है मैं हूँ और मैं इस समय राजकीय इंटर कॉलेज द्वारी पैनों में गणित का शिक्षक हूँ। सबसे पहले मैं गौरैया संरक्षण की बात करता हूँ। उन्नीस सौ सत्तानवे से लगातार यानी छब्बीस वर्ष गौरैया संरक्षण का कार्य करते हुए गए हैं। एक मकान मेरे भाई ने बनाया था तो वहाँ मैं पढ़ाई कर रहा था। पढ़ाई के दरमियान मैंने देखा कि एक सुराग में गौरैया के चार बच्चे थे और जब मैं वहाँ पढ़ाई करने के लिए बैठता था तो अप्रैल में, अप्रैल माह की बात है, तो उस समय अप्रैल माह में क्या हुआ कि मैंने चटाई बिछाया तो एक दिन जो सुराग है, सुराग से एक बच्चा चटाई के नीचे दब के मर गया। दूसरे दिन दूसरा, बड़ा तीसरे दिन बड़ा सावधानी पर मैंने चटाई बिछाया तो उसके देखा मैंने तो तीन तीस, तीसरे दिन भी एक और बच्चा उसमें मर गया। तो मुझे बहुत दुख हुआ। तो इस कारण से मैंने घर में जो हमारा पुराना मकान है उसमें हमने प्लास्टर भी नहीं किया था, उसमें मैंने करीबन ग्यारह फिर उन्नीस सुराग उस साल किए थे उन्नीस सौ सत्तानवे में। तो बाद मैंने डिब्बे बनाना शुरू कर दिए दो हज़ार पाँच में। तो पाँच से मैंने नेस्ट बनाया तो उसमें पाँच में जो प्लाई का जो या तख्ता का जो बनाया नेस्ट बनाया गौरैया के लिए, उसमें नहीं बैठे। उसके बाद दो हज़ार छः से शुरुआत हुई, फिर दो हज़ार सात में मैंने अगल बगल में लगाना शुरू किया। दो हज़ार आठ में मैंने लगभग पूरे क्षेत्र में जहाँ भी तक संभव वहाँ तक देना शुरू कर दिया और इस समय तक मैं लगभग बीस हज़ार अब तक नेस्ट बॉक्स निःशुल्क लोगों को दे चुका हूँ। जहाँ पर मैं हूँ राजकीय इंटर कॉलेज द्वारी पैनों में, वहाँ पर मैं गिद्ध संरक्षण के रूप में एक पहाड़ी को विकसित कर रहा हूँ। वहाँ पे भी इस समय पंद्रह सोलह गिद्ध हैं। तो गिद्ध में दो हज़ार दस से मैं लगातार गिद्ध बचाओ अभियान के तहत भी कार्य कर रहा हूँ और इसमें मैंने बहुत से गाँव के लोगों को जोड़ दिया है। प्रतिवर्ष गौरैया दिवस बीस मार्च को मनाता हूँ और दो हज़ार तेरह से मैंने सोचा कि देखो कि कोई भी कार्य जब अकेला किया जाता है तो बड़ा दिक्कत आती है, क्योंकि सफलता कम मिलती है। जब तक किसी पर्यावरणीय कार्य करते हैं जब तक बहुत से लोग उसमें न जोड़े। तो इस कारण से मैंने बहुत से लोगों को जोड़ने का प्रयास किया। बीस मार्च को दो हज़ार तेरह में एक छोटी मुहिम के तहत मैं गौरैया दिवस मना। अब बहुत बृहत रूप में मैं गौरैया दिवस मनाता हूँ, जिसमें कि बहुत से लोग शामिल होते हैं और उनमें कई टॉपिक मैं दे देता हूँ कि जैसे कि भाई पक्षियाँ क्यों समाप्त हो रही है, पक्षियों को कैसे बचाया जा सकता है, कौन से पक्षियाँ विलुप्त के कगार पर हैं, कौन कौन से पक्षी हमारे घर के आसपास निवास करते हैं जिसको हम बचा सकते हैं। गौरैया के साथ साथ बहुत से पक्षियाँ ऐसे हैं जो कि लगभग लगभग विलुप्त होने के कगार पर हैं, तो उनको भी बचाने का मेरा प्रयास रहता है। पिछले वर्ष दो हज़ार से मैंने पाँच जनवरी, यानी पाँच जनवरी को जब विश्व पक्षी दिवस होता है तो उस समय मैंने एक चीज़ सोचा कि क्यों ना आज एक नई मुहिम का शुरुआत किया जाए पक्षी परिवार का। तो मैंने एक पिछले साल धूमाकोट महोत्सव था तो धूमाकोट में पाँच जनवरी में हमारे विधायक महंत दिलीप रावत जी ने उद्घाटन किया था। तो उनके हाथों से पक्षी परिवार शुरू किया था। पक्षी परिवार का मतलब कि वह परिवार जो कि पक्षियों को बचाने हेतु कार्य करे आजीवन भर और अपने परिवार को मनाएगा पक्षी परिवार। तो इसमें भी मेरा लगभग लगभग इस समय मैंने बहुत से लोगों को जोड़ दिया, तो कोशिश कर रहे हैं कि लगभग लगभग उत्तराखंड में मैं पचास हज़ार लोगों को इसमें जोड़ सकूं। गौरैया में जब हमारे ध्यान जाएगा कि गौरैया हमारे घर की पक्षी है, तो निश्चित तौर से जब गौरैया को हम बचाने का कार्य करेंगे, एक नेस्ट घर में लगाएंगे, तो निश्चित तौर से हमें घर के आसपास अन्य पक्षियों को भी सोचेंगे, क्योंकि हमारे घर के आसपास एक छोटे छोटे पेड़ पौधे हैं, झाड़ियाँ हैं, विभिन्न बड़े बड़े पौधे हैं, घास हैं, या ज़मीनी में या नदी के किनारे उन पक्षियों को भी हम देखेंगे, उनको भी बचाने हम कार्य करेंगे। तो मानव भी क्या है, पर्यावरण को प्रदूषित करने वाला तत्व बन चुका है। तो क्यों ना हम पर्यावरण का मुख्य जो घटक कैसे कह सकते हैं, पर्यावरण का मुख्य अंग जो पक्षियां हैं, इसे बचाने का हम कार्य करें। क्योंकि पर्यावरण में अगर हम पक्षियों पर ध्यान दें, निश्चित तौर से हम पेड़ बचाएंगे, निश्चित तौर से हम घास बचाएंगे, निश्चित तौर से हम जल बचाएंगे, निश्चित तौर से हम नदी नाला बचाएंगे, और निश्चित तौर से हम अपने घर के आसपास पर्यावरण अनुकूलन माहौल करेंगे। तो कहीं ना कहीं सारे पर्यावरण के जितने भी तत्व हैं, जितने भी घटक हैं, सब चीज़ बचाने में हम कार्य करेंगे। यदि हम पक्षी को बचाने हेतु कार्य करेंगे। बहुत से पक्षी हमारे पास ऐसे हमारे पर्यावरण में जो हमारे लिए क्या लाभदायक हैं, उनमें हमें कह सकते हैं कि लगभग लगभग सारी पक्षियां ऐसी हैं मानव जाति के लिए कह सकते हैं नुकसानदायक बिल्कुल नहीं है। चाहे पक्षियों का तो आपकी आवाज़ हो गया, चाहे उनका हमारा रहन सहन हो गया, पर्यावरण जो आसपास हमारे आप देख सकते हैं जितने भी पक्षियाँ हमारे आसपास हैं, वो तो हमारे घर के आसपास साग सब्जियां जितने भी फसल होते हैं, छोटे छोटे कीड़े मकोड़े सारे का क्या भक्षण करते हैं। हमने इसकी ध्वनियाँ जो पक्षियाँ बहुत प्रकार के हमारे पक्षियाँ, चाहे हमारे चाहे गौरैया लगा लो, चाहे कोई भी पक्षी, चाहे कुक्कू लगा दो, चाहे कोयल लगा दो, चाहे ऐसी पक्षियाँ ऐसी जिनकी ध्वनियाँ का मानव जीवन में सीधा प्रभाव पड़ता है। ये मानव के अंदर ये कह सकता हूँ कि हमारे अंदर विभिन्न प्रकार की माइग्रेन संबंधी हो गया, चाहे दिमाग में अवसाद हो गया या दूसरे प्रकार हो गया, कई प्रकार के हमें एक अच्छी सोच उत्पन्न करती है पक्षियों की ध्वनियाँ। तो मैं कह सकता हूँ कि पक्षी बचाने के लिए हम सभी को कार्य करना पड़ेगा, जब तक इसमें लाखों लोग न जुड़े। कहने का मतलब यह है कि पक्षियाँ अगर बचे तो सभी जगह से बचे, हमारे पूरे उत्तराखंड में बचे, पूरे देश में ही बचे। अगर हम छोटे छोटे बच्चों को जोड़ेंगे तो निश्चित तौर से बच्चे क्या होते हैं, एक लंबा समय तक वे पक्षियों को बचाने हेतु कार्य कर सकते हैं और आगे आने वाली पीढ़ी को भी धीरे-धीरे बता सकते हैं। क्योंकि आने वाली पीढ़ी कहीं ऐसा ना हो कि हमारी ऐसी पीढ़ी आए कि जो आने वाले जो हमारे जो ये कह सकते हैं पक्षियाँ हैं उनको देखने पर और केवल किताब में या फिर मोबाइल में ही इनको देखे। तो आप सभी का save nest save bird के अंतर्गत हम पक्षियों को बचाएं और अपने परिवार को बनाएं पक्षी परिवार। जहाँ पर मेरे घर नंदपुर में है, तो मैंने पहले अपने घर में तो पहले सुराग थे, उसके बाद मैंने डिब्बे दिए थे। पहले मेरे घर में 120 नेस्ट बॉक्स थे, तो 120 से मैंने जब मेरे घर में देखा तो एक सिकराबाज बहुत ज़्यादा मेरे घर में आ गया नुकसान करने के लिए सिकराबाज, तो उससे मैं बहुत परेशान था।
क्योंकि जैसे ही बच्चे घोंसले से निकले तो तुरंत उस बच्चे को पकड़ के ले जाए। तो इस कारण से मैंने जालादार नेस्ट बॉक्स लगा दिया। यानी प्रत्येक जाला की कोशिश किया कि प्रत्येक नेस्ट बॉक्स के बाहर एक प्रोटेक्शन रहे, जाला रहे, जिससे कि इसके बच्चे को सुरक्षा मिलती रहे। तो मेरे घर में इस समय लगभग लगभग अस्सी नेस्ट बॉक्स है, मैंने बीस चालीस नेस्ट बॉक्स कम कर दिया, क्योंकि मेरे घर में बहुत ज़्यादा गौरैया जब हो गए थे तो निश्चित तौर से परभक्षी चिड़िया अपने भोजन के लिए उसके आसपास घूमने लगते थे। सिकराबाज के यहाँ पर भी पास में एक घोंसला हो गया था, एक पास में हो गया था, तो इस कारण से थोड़ा मैंने कम कर दिया, क्योंकि बचाना मेन मकसद ये नहीं है कि घोंसला बनाए, अंडा दे, बच्चा दे। मेन होता है कि बच्चा देने के बाद यह पर्यावरण में बच सके। और ये एक साल में सपोज मेरे घर में सौ नेस्ट बने, सौ बार अंडे हुए, सौ बार, ऐसा नहीं कि सौ यानी चार सौ के एवरेज लगाएंगे तो चार सौ के आसपास बच्चे बचे, नहीं, ऐसा नहीं, बहुत कम है, पच्चीस परसेंट या बीस परसेंट ही इनका बचने का आज के पर्यावरण माहौल में इतने ही बीस पच्चीस परसेंट ही बच सकते हैं। इससे ज़्यादा जब तक हम इसको अनुकूलन पर्यावरण नहीं बनाएंगे तब तक नहीं बच पाएगा। ऐसे अन्य पक्षियों के लिए भी, जैसे कई पक्षियाँ हैं जिनका कि दस परसेंट से नीचे क्या है बच्चे उड़ने की दर है, किसी में चालीस परसेंट है, किसी में पचास है, किसी में अस्सी में, किसी में बीस, इसी तरह से एवरेज देखे जाए तो बहुत कम है। धीरे धीरे क्या कमी आ रही है। प्रतिवर्ष जैसे जंगलों में आग लगती है, भी मैंने देखा कि बहुत ज़्यादा पक्षियाँ क्या होती है उसमें जलकर समाप्त हो जाती है, तो हमें जंगलों में भी आग नहीं लगाना है। ये कमरा मैंने इसी के लिए बना रखा है नेस्ट बॉक्स बनाने के लिए। तो यहाँ पे मैं इस प्रकार से आप देख रहे हैं छोटे प्लाई के ये टुकड़े होते हैं, इन प्लाई को टुकड़ों को ला करके तब इनको घर में जोड़ने का काम किया जाता है। जोड़ने के बाद लास्ट में मेरे पास ड्रिल मशीन है, ड्रिल मशीन के द्वारा हम इसमें सुराख करते हैं। तो मैंने ये डब्बे बनाए, ये एक हज़ार नेस्ट बॉक्स हैं। इसी तरह एक हज़ार नेस्ट बॉक्स फिर जनवरी से बनेंगे, फिर लास्ट में मार्च के बाद फिर लास्ट में एक हज़ार नेस्ट बॉक्स मार्च के बाद बनेंगे। एक हज़ार डब्बे बनाने के लिए पहले प्लाई जोड़ने के लिए दस दिन चाहिए, उसके बाद में सुराख करने के लिए चार दिन चाहिए, फिर उसके बाद इसमें प्राइमर करता हूँ। तो प्राइमर के लिए एक हज़ार के लिए फिर चार दिन, ढाई सौ डिब्बे में एक दिन में मैं प्राइमर करता हूँ, तो चार दिन इसमें प्राइमर करने के लिए चाहिए। उसके बाद इसमें जो पेंट है, इस पेंट करने के लिए भी पहले आ, तीन दिन साधन पेंट करने के लिए, और फिर आगे के लिए जो पेंट ये डबल कर रखा है इसको लगभग दो दिन लगते हैं, क्योंकि एक बार ये करना है फिर एक बार ये पट्टी लगाना है, क्योंकि एक हज़ार डब्बे में अगर मैं सुबह से बैठ जाऊँ तो आगे वाला तो आसानी से हो जाएगा, फिर ये पट्टी के लिए दूसरे दिन, तो इतने दिन मतलब इन डब्बों में फिर इसमें ऊपर से एक हुक लगाना है। हुक तो मैं उसी समय लगाता हूँ जब जिस प्रकार से डिब्बा देना है। अगर ये कम से कम इतने दिन कम से कम चाहिए, और ये भी कंटिन्यू जब कार्य करो। भविष्य में मेरी ये योजना है कि अगर मुझे कहीं पर इस प्रकार से ज़मीन मिल जाए थोड़ा सा कहीं पर भी, तो मैं एक ये कहते हैं पक्षी संरक्षण केंद्र खोलना चाहता हूँ, जिसमें कि बहुत से पक्षियों का मैं इस प्रकार से आवास, प्राकृतिक आवास बनाऊँ, जिसमें कम से कम चालीस पचास प्रकार के पक्षियाँ आ सके और प्राकृतिक रूप में उनके मतलब उनमें वृद्धि हो सके, मतलब खुला वातावरण में, ऐसा नहीं कि कहीं पर। और उसी प्रकार में गौरैया भी रहेगी, अन्य पक्षी, बहुत से पक्षियाँ ऐसे जो विलुप्त हो चुके हैं, तो अगर जगह मिले तो उसके अनुकूलन हम पेड़ पौधे या घास लगाएं जिससे कि उनको भी आवास मिल सके। और सरकार से तो मैं यही कहना सकता, सभी चीज़ों में देख रहे हैं तो निश्चित तौर से पक्षियों के बारे में भी सोचे, पक्षियों को बचाने हेतु भी कार्य करें, क्योंकि नदी नाले हमारे इतने प्रदूषित हो चुके हैं कि नदी के किनारे तीस चालीस प्रकार के जो पक्षियाँ थे वो लगभग विलुप्त होने के कगार पर आप पहुंची हुए। घाटियों में जहाँ घना जंगल था वहाँ आग लगने के कारण वहाँ पर भी काफ़ी संख्या में जो सत्तर अस्सी किस्म के जो पक्षियाँ निवास करती थी उनकी संख्या में भारी कमी आ गई है। और जहाँ पे मैदानी यानी जो पर्वतीय क्षेत्र के बाद जो मैदानी क्षेत्रों में सर्वाधिक पक्षियाँ रहती थी, लेकिन उनकी संख्या में भी भारी कमी आई। इस कारण से आई क्योंकि हमने कंक्रीट के जंगल खड़े कर दिए और हमारे पास ऐसा कोई जगह नहीं है, ये कैसे निर्जन वाला जगह नहीं जहाँ पे पक्षियाँ अपना घोंसला बना सकते थे। तो कई पक्षियाँ ऐसे तो ज़मीन में अंडे देती हैं, ज़मीनी में बच्चे पालती हैं, उनके भी लगभग विलुप्त होने के कगार पर आप पहुँची है। और बहुत से पेड़ पौधे ऐसे पक्षियों के अनुकूलन वो भी अब समाप्त हो चुके हैं, तो उनको भी हमें बचाने हेतु कार्यक्रम में निश्चित रूप से सरकार को इस ओर ध्यान देना पड़ेगा।
तो दोस्तों, ये था आज की कहानी का मुख्य किरदार गौरैया का जो घोंसला, जो कुकरेती जी ने ईजाद किया हुआ है। हमारे Dinesh Kukreti जी जो पेशे से गणित के शिक्षक हैं, जैसा कि आपने अभी उनकी जुबानी, उनकी कहानी भी सुनी, और इस कहानी को देखकर मुझे विश्वास है कि आप अवश्य प्रेरित हुए होंगे। आपके अंदर भी अगर पर्यावरण को लेकर, किसी पक्षी को लेकर, किसी पौधे को लेकर, किसी चीज़ को लेकर भी अगर आप संरक्षण की कोई आप जिज्ञासा है तो कोई चीज़ बैरियर नहीं होती है। आप अपने सपनों को, अपनी जिज्ञासा को, अपनी इच्छा को अवश्य पूरी कर सकते हैं। और गौरैया के क्षेत्र में अगर आप काम करना चाह रहे हैं तो Dinesh Kukreti जी का जो नंबर है वो हमारे डिस्क्रिप्शन में भी आपको मिल जाएगा। आप उनसे मदद ले सकते हैं, कैसे घोंसला बनाना है, कैसे लगाना है, और अन्य बातें भी आप उनसे साझा कर सकते हैं। अगर आप इस तरह के व्यक्तित्व से जुड़ना चाहते हैं तो हमारे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब अवश्य करें। बहुत बहुत धन्यवाद।
धन्यवाद।